दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन के जीवाल ने पूछा एक मासूम सवार जिसके बाद हो गया बवार अर्विन के जीवाल ने कहा एक खास शक्स है जो इंडिया यानी भारत से नफरत करता है और फिर भी जनता आखरकार क्यूं दे रही है उसका साथ दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्वित के जीवाल यू तो कई बार विबक्षी पार्टियों पर निशाना सात्ते आये हैं लेकिन आज जब केजरिवाल ने एक सवाल पूछा एक नहीं एक मासूम सवाल पूछा तो आखिर क्यू हो गया इतना बवार कौन है वो शक्स जिस पर केजरिवाल ने लगाया भारत से नफरत करने का रूप क्या है ये पूरी खबर वो बताने से पहले जैसे कि मैं हमेशा आप से गुजारिश करती हूँ कि अगर आप हमारे चानल में नए हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें संसद में चल रहे मौनसून सत्र के दौरान प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को विपक्ष के गड़बंधन इंडिया पर निशाना सादा था विपक्ष के गड़बंधन पर पियम मोदी ने कहा कि देश का विपक्ष भ्रहमित और दिशाहीन है उन्होंने केजरिवाल की गड़बंधन वाली सरकार यानि गड़बंधन इंडिया के तुलना, East India Company और इंडियन मुजाहिदीन से थी जिसके बाद अर्विन केजरिवाल ने अपने Twitter पर हैंडल पर एक ट्वीट किया इस ट्वीट में PM Modi से उन्होंने एक सवाल कर डाला जी हाँ प्रधान मंत्री नरेंध मोदी पर निशाना साते हुए केज रिवाल ने ट्वीट किया जिस पर केज रिवाल ने पूछा कि आखरकार इंडिया से प्रधान मंत्री नरेंध मोदी को इतनी नफरत क्यूं है अब मैं आपको ये पूरा मामला समझाती है दरसल प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने गडबंधर इंडिया की इस्ट इंडिया कंपनी और इंडियन मुजाहिदीन से तुल्ला करते हुए कहा कि अंग्रेजों ने इस्ट इंडिया कंपनी बनाई और उन्हीं की तरह विपक्ष ने इंडिया गडबंधर मनाया इस पर सवाल करते हुए दिली सियम अर्विन केश जिवाल ने कहा कि प्रधान मंत्री को इंडिया से इतनी नफरत क्यूं है इसके राबा आप नेता रागव चड़ा ने भी पीम पर हमला करते हुए कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी अब इंडिया शब्स से नफरत करने लगे हैं अना कि रागव चड़ा ने ये भी कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी और दिल्ले के मुखे मंद्री केजरिवाल के बीच ये जबानी जंग शांत होती नहीं दिख रही है और ऐसा लगता है कि आने वाले वक्त में प्रधान मंति नरेंद मोदी और अरविंद केजरिवाल के बीच एक बहुत बड़ा महायुद होने वाला है फिलार आजके हमाई इस वीडियो में इतना ही मुझे उम्मीद है कि आपको हमारे ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और जैसा कि मैं हमेशा आपसे गुजारिश करती हूँ अगर आप हमाई चानल में नए हैं तो हमाई चानल को सब्सक्राइब जरूर करें